Hello guys, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे heart से जो रिलेटेड disease होती है एंड circulatory system से जो रिलेटेड disease होती है उनके बारे में। सबसे पहले आती है उच्च रक्तचाप, हाइपरटेंशन कैसे होता है। नॉर्मली क्या होता है, एक हेल्दी ह्यूमन में सिस्टोल एंड डायस्टोल के समय आर्टरीज में प्रेशर 120 से 80 एम एम एच जी के बराबर होता है। जब आर्टरीज ब्लड का systolic pressure 140 and diastolic pressure होता है वो 80 एम एम एच जी से अधिक हो जाता है, तब इसे हाइपरटेंशन कहते हैं। हाइपरटेंशन में कौन से ऑर्गन्स होते हैं जो इफेक्टेड होते हैं? heart इफेक्टेड होता है, ब्रेन एंड किडनी इफेक्टेड होते हैं। फिर आता है हृदय धमनी रोग, कोरोनरी आर्टरी disease. इसमें हृदय पेशी <clears throat> यानी जो कार्डियक मसल्स होती हैं उनको ब्लड पहुंचाने वाली जो वेसल्स होती हैं वो इफेक्टेड होती हैं। ऐसा आर्टरीज के अंदर lipid, calcium and fibrous tissues के जमा होने से होता है। जब आर्टरीज के अंदर lipid, calcium and fibrous tissue जमा हो जाते हैं तब क्या होता है कि जो कार्डियक मसल्स होती हैं उनको ब्लड पहुंचाने में दिक्कत होती है, तब ये कोरोनरी आर्टरी disease हो जाती है। फिर आता है हृदयपात, heart failure. इसमें लंग्स में कॉन्ट्रिक्शन हो जाता है। इसमें जो कार्डियक मसल्स होती हैं उनको ब्लड अचानक ना पहुंचने या कम पहुंचने से डैमेज होता है। heart failure होता है वो एक जो heart अटैक होता है उसके सिमिलर ही होता है, लेकिन heart अटैक के अंदर तो धड़कनें होती हैं वो एकदम से बंद हो जाती हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। इसमें जो कार्डियक मसल्स होती हैं उनको ब्लड कम मात्रा में पहुंच पाता है। फिर आता है हृदयशूल, एंजाइना क्या होता है? इस disease में heart वॉल को ब्लड सही प्रकार से नहीं मिलता है क्योंकि कोरोनरी आर्टरीज में कॉन्ट्रिक्शन एंड ब्लड क्लोट बन जाता है। इसे हृदय पेशी यानी कार्डियक मसल्स को O2 पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलती है, जिससे सीने में दर्द होता है, कंधे में फासली पेन होता है। ये जो एंजाइना disease होती है ये फीमेल्स एंड मेल्स में हो सक किसी में भी हो सकता है, दोनों में किसी में भी हो सकता है। और ये जो disease होती है एंजाइना, ये एडल्ट में ज़्यादा होती है, एडल्ट लोग होते हैं उनमें ज़्यादा देखने को मिलती है। फिर आता है मायोकार्डियल इन्फेक्शन। इसमें क्या होता है, इसे heart अटैक भी कहते हैं। इसमें कोरोनरी आर्टरीज में बैरियर आने से जो कार्डियक मसल्स होती हैं, जो हृदय पेशियां होती हैं, उनको पर्याप्त ब्लड नहीं मिलता। इसमें heart बीट एकदम रुक जाती है।
फिर आता है कपाटीय रोग, वल्वुलर डिजीज़। Heart के वॉल्व ठीक से कार्य नहीं करते हैं। बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, सेमिलुनियर वॉल्व ये सब होते हैं, ये अच्छे से कार्य नहीं करते हैं, जिससे ब्लड ऑपोजिट डायरेक्शन में जाता है और प्योर एंड इम्प्योर ब्लड होता है वो आपस में मिक्स हो जाता है, जिससे ये वॉल्वुलर डिजीज़ होती है। फिर आता है कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। कार्डियक मसल्स को पर्याप्त ब्लड नहीं मिलता क्योंकि कोरोनरी आर्टरीज में ब्लड क्लोट बन जाता है, तो इससे ब्लड फ्लो नहीं होता है। Heart ब्लॉक, इस डिजीज़ में बंडल ऑफ his ठीक से वर्क नहीं करते हैं because S N से उत्पन्न जो इम्पल्स होते हैं, जो आवेग होते हैं, वो वेंट्रिकल्स तक नहीं पहुंच पाते हैं, जिसके कारण वेंट्रिकल्स की गति नहीं होती, यानी वेंट्रिकल्स में कोई मोशन नहीं होता है और ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है। ये होता है heart ब्लॉक। फिर आता है पेरिकार्डियाटिस। बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से पेरिकार्डियम के अंदर स्वेलिंग यानी सूजन आ जाती है। जो पेरिकार्डियम होता है heart की जो जिससे सुरक्षा होती है, जो आउटर लेयर होती है heart की, वो होती है पेरिकार्डियम। इसमें स्वेलिंग आ जाती है और पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है वो ज़्यादा जमा हो जाता है, जिससे कि heart होता है वो उस पर प्रेशर ज़्यादा रहता है, इसलिए ये डिजीज़ हो जाती है। तो इसमें सबसे पहले थी हाइपरटेंशन, जिसके अंदर की 120 से 80 एम एम एच जी होता है वो नॉर्मली जो आर्टरीज़ के अंदर प्रेशर होता है, ब्लड प्रेशर होता है वो 120 से 80 एम एम एच जी होता है। और हृदय धमनी रोग, coronary arteries disease, heart failure, heart failure और जो heart अटैक होता है वो लगभग सिमिलर सा ही होता है। हृदय शूल यानी angina, myocardial infarction, valvular disease, coronary thrombosis, heart block and pericarditis. ये सब जो डिजीज़ हैं ये हैं heart से और circulatory system से रिलेटेड। Thanks.